हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका विषय सामाजिक विज्ञान लेके आए हैं, जो कक्षा सातवीं के लिए है। और इस एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका को वर्ष 2024-25 के लिए बनाया गया है और इस पुस्तक को मध्य प्रदेश राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा बनाया गया है। आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको सामाजिक विज्ञान जो कक्षा सातवीं है उस देखिए सामाजिक विज्ञान को आपने कितने भागों में बांटा गया है? तीन भागों। आपको कितनी पुस्तकें मिली होंगी? तीन पुस्तकें। पहली पुस्तक है क्या है? हमारा अतीत इतिहास। दूसरी पुस्तक मिली थी आपको हमारा पर्यावरण भूगोल। और हम इस वीडियो के माध्यम से आपको हमारा पर्यावरण भूगोल का अध्याय कौन सा बताएंगे? अध्याय छः। अध्याय छः क्या है? मानव पर्यावरण अंत्यो अंत्योक्रियाएं उष्णकटिबंधीय एवं उपोष्ण प्रदेश से संबंधित जो अति लघुत्तरीय दीर्घोत्तरीय प्रश्न हैं, आपके सही विकल्प है, खालिस्तान है, वह बताएंगे। इसके बाद आपको आने वाले वीडियो में अध्याय सात और उसका जो भाग तीन है सामाजिक और राजनीतिक जीवन, इससे संबंधित जो अध्याय उनको समझाएंगे। तो चलिए देखते हैं अध्याय छः। अध्याय छः क्या है? मानव पर्यावरण अंत्योक्रिया उष्णकटिबंधीय एवं उपोष्ण उपोष्ण प्रदेश से संबंधित पहला प्रश्न है। प्रश्न, जिस स्थान पर कोई नदी किसी अन्य जल राशि से में मिलती है उसे कहते हैं। प्रश्न क्या है? जिस स्थान पर कोई नदी किसी अन्य जल राशि में मिलती है उसे कहते हैं। ए नंबर तटबंध, बी नंबर विसर्प, सी नंबर मुहाना और डी नंबर डेल्टा। तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर मुहाना। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, गंगा के मैदान में बसा शहर है। जो गंगा के मैदान में बसा शहर है, A number Jabalpur, B number Varanasi, C number Jaipur और डी नंबर चंडीगढ़। तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर में। बी नंबर क्या है आपका? वाराणसी। जो वाराणसी शहर है वो कहाँ बसा है? गंगा के मैदान। अब हम प्रश्न नंबर तीन देखेंगे। प्रश्न नंबर तीन क्या है? खड़ी ढलानों पर समतल सतहों में वेदिकाओं का निर्माण किया जाता है। क्यों किया जाता है? ए नंबर सिंचाई करने के लिए, बी नंबर उद्योग बनाने के लिए, सी नंबर घर बनाने के लिए और डी नंबर कृषि करने के लिए। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका डी नंबर कृषि करने के लिए। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, जनसंख्या घनत्व से आशा है। ए नंबर एक विशेष क्षेत्र में बसे हुए लोग, बी नंबर एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में बसे लोग, सी नंबर अधिक जनसंख्या वाले क्षेत्र और डी नंबर शहरी क्षेत्र में बसे हुए लोग। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका बी नंबर एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में बसे लोग। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के पूर्व में स्थित सुंदरवन का डेल्टा किस नदी के मुहाने पर बनता है? A number Ganga Brahmaputra, B number Yamuna, C number Godavari और डी नंबर कावेरी। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर गंगा ब्रह्मपुत्र। आपके यहाँ पे सही विकल्प कंप्लीट हुए। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर छः। प्रश्न नंबर छः क्या कह रहा है? रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इसका ए नंबर क्या है? वर्षा वन में खालिस्तान की प्रचुरता होती है, तो आपके खालिस्तान में आ जाएगा प्राणीजात। वर्षा वन में प्राणीजात की प्रचुरता होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, अमेजन बेसिन खालिस्तान के आसपास फैला है, तो आपका उत्तर हो जाएगा भूमध्य रेखा के आसपास। नेक्स्ट प्रश्न है, खालिस्तान एक विशेष प्रकार का पौधा है जो अपनी पत्तियों में जल को संचित रखता है, तो इसका सही आंसर खालिस्तान क्या आ जाएगा? ब्रोमिलाइड। ब्रोमिलायड जो एक विशेष प्रकार का पौधा है जो अपनी पत्तियों में जल को संचित रखता है।
नेक्स्ट प्रश्न है, ब्रह्म ब्रह्मपुत्र डेल्टा क्षेत्र में खालिस्तान एवं खालिस्तान पाए जाते हैं। तो आपके खालिस्तान, पहले खालिस्तान आ जाएगा बंगाल टाइगर, दूसरे खालिस्तान में आ जाएगा मगर। ब्रह्मपुत्र डेल्टा क्षेत्र में बंगाल टाइगर एवं मगर पाए जाते हैं। यह आपका प्रश्न नंबर डी कंप्लीट। इसका नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर ई, क्या कह रहा है, वर्ष खालिस्तान में ट्रांस अमेजन महामार्ग बनाया गया। तो आपका उत्तर हो जाएगा वर्ष 1970 में ट्रांस अमेजन महामार्ग बनाया गया। आपका जो प्रश्न नंबर छः था, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, उसके ए से लेकर ई तक के जो रिक्त स्थान थे वह कंप्लीट करके बताए। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर सात। प्रश्न नंबर सात क्या है, भूमध्य रेखी प्रदेश किन अक्षांशों के मध्य स्थित है? तो उत्तर देखिए, भूमध्य रेखी प्रदेश 10 अंश उत्तर से 10 अंश दक्षिण के मध्य स्थित है। अमेजन नदी इसी प्रदेश से हो, होकर गुजरती है। आपका प्रश्न नंबर सात का उत्तर कंप्लीट। इसके बाद प्रश्न नंबर आठ है। प्रश्न नंबर आठ क्या है, एनाकोंडा सांप किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं? उत्तर देखिए, एनाकोंडा सांप उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में पाए जाते हैं। एनाकोंडा विश्व का सबसे बड़ा सांप है। यह मगर जैसे बड़े जानवर को मारकर खा सकता है। आपका प्रश्न नंबर आठ का उत्तर कंप्लीट। नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर नौ, भारत में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व किन क्षेत्रों में है? तो उत्तर बता देंगे, भारत में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व पश्चिम बंगाल तथा बिहार क्षेत्रों में है। पश्चिम बंगाल का जनसंख्या घनत्व एक हज़ार उनतीस तथा बिहार का जनसंख्या घनत्व एक हज़ार एक सौ दो प्रति वर्ग किलोमीटर है। ये आपका प्रश्न नंबर नौ का उत्तर कंप्लीट हुआ। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर दस, गंगा नदी की कोई पांच सहायक नदियों के नाम बताइए। देखिए यहाँ पे जो आपको गंगा नदी है, गंगा नदी भारत देश की राष्ट्रीय नदी के रूप में जानी जाती है और ये हिमालय पर्वत के गंगोत्री नामक स्थान से निकली है और ये बहुत हमारे देश की बड़ी नदी है। तो अब बड़ी नदी है, इन इस बड़ी नदी में जो छोटी छोटी नदियाँ मिल जाती हैं वह उसकी सहायक नदियाँ कहलाती हैं। तो गंगा नदी में जो छोटी छोटी नदियाँ मिली हैं उनको बताना है आपको कौन कौन सी नदी मिली है सहायक नदियाँ। उत्तर हो जाएगा गंगा नदी की पांच सहायक नदियाँ घाघरा, सोन, चंबल, कंडक और एवं कोसी है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर ग्यारह। प्रश्न नंबर ग्यारह क्या कह रहा है, भूमध्य रेखा के आसपास की जलवायु की मुख्य विशेषताएं लिखिए। उत्तर देखिए, भूमध्य रेखा के आसपास का मौसम दिन एवं रात दोनों ही समय लगभग समान रूप से गर्म एवं आर्द्र होता है तथा शरीर में चिपचिपा चिपचिपाहट महसूस होती है। इस मौसम प्रदेश में इस प्रदेश में लगभग प्रतिदिन वर्षा होती है और वह भी बिना किसी पूर्व चेतावनी के। दिन का तापमान और आर्द्रता अति उच्च होती है। रात के समय तापमान कम हो जाता है लेकिन आर्द्रता वैसी ही बनी रहती है। इस प्रकार से आप ये प्रश्न नंबर ग्यारह का उत्तर कंप्लीट करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर बारह।
किस कारण से वर्षा वनों में जैव विविधता सर्वाधिक रूप से पाई जाती है? तो उत्तर बता देंगे, निम्न प्रदेशों में अत्यधिक वर्षा के कारण। निम्न किस कारण से कहा? तो इन इन प्रदेशों में अत्यधिक वर्षा के कारण जैव विविधता सर्वाधिक रूप से पाई जाती है। यहाँ की भूमि प्रकाश रहित एवं नम बनी रहती है। यहाँ केवल वही वनस्पति हो सकती है जिसमें छाया में बढ़ने की क्षमता हो। इस प्रकार से आप प्रश्न नंबर बारह का उत्तर कंप्लीट हुआ। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर तेरह, भारत के किन किन क्षेत्रों में नदी जलमार्ग विकसित किए गए? तो आपका उत्तर हो जाएगा भारत के कोलकाता, इलाहाबाद, कानपुर, वाराणसी, लखनऊ एवं पटना क्षेत्रों में नदी जलमार्ग विकसित किए गए। प्रश्न नंबर तेरह का उत्तर भी कंप्लीट। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर चौदह, कर्तन एवं दहन कृषि पद्धति में भूमि कुछ समय बाद क्यों बदल दी जाती है? तो इसका उत्तर देखिए, कर्तन एवं दहन जैसी पद्धति में भूमि कुछ समय बाद इसलिए बदल जाती है क्योंकि जमीन के टुकड़े का बार बार प्रयोग से मिट्टी में पोषक तत्वों का अभाव हो जाता है, इसलिए इस टुकड़े को छोड़ दिया जाता है। इसके बाद फसल उगाने के लिए किसी दूसरे स्थान को साफ किया जाता है। ये आपका प्रश्न नंबर चौदह का उत्तर कंप्लीट हुआ। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर पंद्रह, अमेजन अमेजन बेसिन की मुख्य विशेषताएं क्या हैं? उत्तर देखिए, अमेजन बेसिन की मुख्य विशेषताएं निम्न है। नंबर एक, अमेजन बेसिन उष्णकटिबंधीय प्रदेश कर्क रेखा और मकर रेखा के मध्य स्थित है। नंबर दो, अमेजन नदी अमेजन बेसिन से होकर गुजरती है। और तीसरी विशेषता है, अमेजन बेसिन की जलवायु पूरे वर्ष गर्म एवं नम रहती है। इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर पंद्रह का उत्तर भी कंप्लीट हुआ। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर सोलह, परिवहन विकास से अमेजन बेसिन के निवासियों के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है? उत्तर देखिए, परिवहन विकास की गतिविधियों के कारण अमेजन निवासियों के मूल आबादी वाले क्षेत्र से बाहर निकलकर नए क्षेत्र में बसना पड़ा, जहां वे अपने पौराणिक तरीके से खेती करते रहे हैं। इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर सोलह का उत्तर कंप्लीट। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है प्रश्न नंबर सत्रह, क्या कह रहा है प्रश्न नंबर सत्रह, गंगा ब्रह्मपुत्र के मैदानों में किस प्रकार की वनस्पतियां पाई जाती हैं? तो आपका उत्तर हो जाएगा, गंगा ब्रह्मपुत्र के मैदान में सागवान, साखू एवं पीपल के साथ उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनस्पति पाई जाती है। प्रश्न नंबर सत्रह का उत्तर भी कंप्लीट। नेक्स्ट अगला प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर अठारह। प्रश्न नंबर अठारह क्या है? वर्षा वन क्षेत्र के निवासियों की जीवन शैली के बारे में वर्णन कीजिए। देखिए इसका उत्तर, वर्षा वन के लोग छोटे से क्षेत्र में वन के कुछ वृक्षों को काटकर अपने भोजन के लिए फसल उगाते हैं। देखिए जो वर्षा वर्षा वन के लोग हैं वो छोटे से क्षेत्र में, एक छोटा सा क्षेत्र है, उसमें वन के कुछ वृक्षों को काटकर अपने भोजन के लिए फसल उगाते हैं। यहाँ के पुरुष शिकार करते हैं तथा नदी में मछली पकड़ते हैं, जबकि महिलाएं फसलों का ध्यान रखती हैं। इनका मुख्य आहार मेनियोक है, जिसे कसावा भी कहते हैं, तथा यह आलू की तरह जमीन के अंदर से पैदा होता है। इनके घर मधुमक्खी के छत्ते के आकार वाले छप्पर के होते हैं। कुछ लोग मलोका कहे जाने वाले घरों में रहते हैं। इस प्रकार से उनकी जो वर्षा वन क्षेत्र में रहने वाले निवासी को जीवन शैली के बारे में आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट अगला प्रश्न है <coughs> प्रश्न नंबर उन्नीस, गंगा ब्रह्मपुत्र के मैदान में धान की खेती क्यों अधिक होती है, लिखिए। उत्तर देखिए, गंगा ब्रह्मपुत्र के मैदान में धान की खेती इसलिए अधिक होती है क्योंकि यहाँ फसल उगाने के लिए समतल भूमि उपलब्ध है और पर्याप्त जल एवं अधिक वर्षा होती है, इसलिए गंगा ब्रह्मपुत्र के मैदानों में धान की खेती अधिक होती है। आपका प्रश्न नंबर उन्नीस का उत्तर कंप्लीट। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर बीस, गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन पर्यटन की दृष्टि से महत्वपूर्ण क्यों है? उत्तर देखिए, गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन पर्यटन की दृष्टि से महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ आगरा में यमुना के किनारे स्थित ताजमहल, इलाहाबाद में गंगा एवं यमुना की यमुना नदी का संगम, उत्तर प्रदेश एवं बिहार में बौद्ध स्तूप, लखनऊ का इमामबाड़ा, असम का काजीरंगा जैसे कई दर्शनीय स्थल हैं, इसलिए गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन पर्यटन की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट प्रश्न आपका प्रश्न नंबर इक्कीस देखिए। प्रश्न नंबर इक्कीस क्या कह रहा है, अमेजन बेसिन और गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन की जलवायु में क्या में तुलना कीजिए। देखिए, अमेजन बेसिन भूमध्य रेखा के आसपास फैला है और पूरे वर्ष यहाँ गर्म एवं नम जलवायु रहती है। यहाँ का मौसम दिन एवं रात दोनों ही समय लगभग समान रूप से गर्म एवं आर्द्र होता है, लेकिन गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन की जलवायु मुख्यतः मानसूनी है। मानसून में मध्य जून से मध्य सितंबर के बीच वर्षा होती है। ग्रीष्म ऋतु में गर्मी एवं शीत ऋतु में ठंड होती है। तो इस प्रकार से आप जो प्रश्न नंबर इक्कीस में अमेजन बेसिन व गंगा ब्रह्मपुत्र के बेसिन की जलवायु में तुलना बता सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट अगला प्रश्न है आपका, नहीं इसके बाद कोई प्रश्न नहीं है। आपके इस अध्याय में इक्कीस ही प्रश्न दिए गए थे। तो बच्चों आपको हमने जो सामाजिक विज्ञान का हमारा पर्यावरण भूगोल से संबंधित अध्याय छः, अध्याय छः के आपको सही विकल्प बताए, खालिस्तान बताए, अति लघु उत्तरी, दीर्घ उत्तरी और लघु उत्तरी प्रश्नों के उत्तर बताए। ये उत्तर आपको अच्छे लगे हों तो आप हमारे चैनल ideal Dev Classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और इस वीडियो को अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।